वन साइडेड लवर से ज़्यादा लव की कोई कदर नहीं करता। इसलिए तो हम जहाँ भी लव स्टोरी देखते हैं, बस देखते ही रहते हैं। अगर लव स्टोरी में फ्रेंड्स और कॉमेडी भी मिल जाए तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। हेलो दोस्तों, मोस्ट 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 web series Immature की season three Amazon Prime video पे आ चुकी है। जो इस वेब सीरीज़ देखे हैं, बस स्टोरी अब थोड़ी सी भूल गए हैं, उन्हें एक क्विक रिकेप दे देती हूँ। तीन दोस्त होते हैं, ध्रुव, कबीर, सुसु, और इन तीनों में से ध्रुव को क्लास की टॉपर छवि से वन साइड लव है। फिर कुछ ब्लैक मैजिक करने के बाद इसे छवि मिल जाती है, पर कोचिंग करने के लिए छवि को बाहर जाना भी पड़ता है। फिर वही लॉन्ग डिस्टेंस वाली प्रॉब्लम एंड ब्रेकअप। अब बस इतना ही, कुछ आप भी याद कर लो यार। सीज़न थ्री की शुरुआत सीज़न टू की थोड़ी सी फ्लैशबैक से होती है और फिर क्या टीवीएफ वाले अपने जादू दिखाते हुए हमें स्कूल लाइफ में ले जाते हैं। वैसे इसकी duration two hour twenty three minute है। जैसे जैसे टाइम बढ़ता है आप यही विश करोगे, यार ये इतनी जल्दी खत्म क्यों हो रहा है। इस सीज़न की खासियत ये है कि इस बार हर कैरेक्टर को स्क्रीन टाइम दिया गया है, जो कि इस सीरीज़ की सबसे बड़ी प्लस पॉइंट साबित होती है। वैसे तो सीरीज़ के अंदर सबने ज़बरदस्त लेवल की परफॉर्मेंस दी है, बट आपको कबीर और सुसु सबसे ज़्यादा पसंद आएँगे। मतलब क्या ही कॉमेडी टाइमिंग है यार, ये दोनों ऐसे हैं कि गौतम गंभीर सर को हंसा दे। बोलो इससे ज़्यादा और क्या बोल सकती हूँ इनकी तारीफ़ में। सुसु की इनोसेंट और कबीर की फेंकने की आदत सीरीज़ को बेस्ट से ज़्यादा बेस्ट लेवल तक ले जाती है। इन दोनों की कम्बो हमारी ट्रेस कम ही की होती है। फिर आता है ध्रुव और छाया की लव स्टोरी, जिसे काफ़ी अच्छे से बिल्ड किया गया है। आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगेगा कोई सीन बेकार है। उसके बाद जो सॉन्ग सुनने को मिलती है वो भी सही काम कर जाती है। हर एक एपिसोड बहुत ही मज़ेदार है, एक दो बार और भी देखो ना तो बोर नहीं लगेगा। तो दोस्तों ओवरऑल Immature की third season most watch season है। अगर आप पहले की दो पार्ट नहीं भी देखी हो तो कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद भी इस सीज़न को एंजॉय कर सकते हो। वैसे सीज़न की लास्ट एपिसोड में कुछ हिंट भी दिया जाता है सीज़न फोर की, तो क्या आप एक्साइटेड हैं? comment सेक्शन में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
बाय बाय, टाटा, खत्म।